Hello guys, welcome back to my channel. आज हम आपको शॉर्ट फ्रॉक बता रहे हैं। लास्ट Video में जो लहंगा बताया था उसके साथ की ये शॉर्ट फ्रॉक है। इसको बनाने के लिए ये वाला फैब्रिक जो है हमने ढाई मीटर लिया है और ये वाला अस्तर वाला फैब्रिक दो मीटर लिया है। ये हमारा नाप रहेगा। लंबाई जो है हमारे हमने अट्ठाईस इंच रखी है। सीने का नाप अट्ठाईस है, कमर का नाप बाईस इंच है और आस्तीन जो है सोलह इंच की है, फिटिंग आठ इंच है। और आगे का गला छः इंच का है, पीछे गला पाँच इंच है और चोली की जो लंबाई है वो हमारी चौदह इंच है। चलिए तो हम कटिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम अस्तर को खोल लेंगे और अस्तर में से सिंगल कर लिया हमने इसको। सबसे पहले चोली की कटिंग कर रहे हैं। यहाँ से इसको हम एक बार फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमने एक बार फोल्ड कर लिया है और यहाँ से एक बार और फोल्ड कर लिया है। ये चार कपड़े हो गए हैं। यहाँ से इस पर सीधा निशान लगाएंगे स्केल से और यहाँ पे हम शोल्डर का निशान लगाएंगे। शोल्डर बारह इंच है, इसका आधा हम छः पर निशान लगा लेंगे। आर्महोल्स छः इंच पर लगाने हैं। चौदह इंच की चोली है तो इसमें हम पंद्रह इंच का निशान लगाएंगे। पंद्रह इंच पे हमने निशान लगा लिया है। आधे इंच यहाँ पर दब जाएगा, आधे इंच यहाँ पर दब जाएगा। चौदह इंच बनकर तैयार आ जाएगा। सीने की फिटिंग हमारी साढ़े सात आई थी। यहाँ से देखिए हम साढ़े सात पर निशान लगा लेंगे और कमर की जो फिटिंग है वो हमारी छः इंच आई थी। यहाँ से हम छः इंच पर निशान लगा लेंगे। अब इन सभी निशानों को मिला लेंगे। ये देखिए यहाँ से इस निशान को भी मिला लेंगे और यहाँ पे डेढ़ इंच के लगभग मार्जिन रख लेंगे और यहाँ पे हम आर्महोल्स के पास गोलाई कर देंगे। गोलाई करके ही इसकी कटिंग करनी है हमें। ये देखिए इस तरीके से हम इसकी कटिंग कर लेंगे गोलाई से और चेस्ट के पास जो फिटिंग लगाई थी वहाँ पे एक कट लगा दिया है हमने। ऐसा ही कट हम कमर के पास भी लगाएंगे ताकि दोनों कट से हम सिलाई लगाकर फिटिंग कर सकें। दोनों पल्लर के अलग अलग कर लेंगे। ये देखिए बैक वाला हटा दिया हमने, फ्रंट वाला ले लिया है। इसमें हम एक्स्ट्रा गोलाई करेंगे पौने एक इंच की लगभग। ये देखिए हमने निशान लगा लिया है। नाप के भी देख लीजिए आप, पौने एक इंच की हमने ये गोलाई का निशान लगाया है। ये सिर्फ फ्रंट पार्ट में ही हमें एक्स्ट्रा गोलाई करनी है। ये देखिए हमने इसमें इस तरीके से गोलाई कर ली है। यहाँ से थोड़ा पतला रखा था। अब इसमें हम यहाँ पे गल, ग, गला जो है बकरम का बना रहे हैं, इसलिए हम इसमें सिर्फ फैलान का निशान लगाएंगे। ढाई इंच हम इसमें फैलान लगा दी है और इसमें हम यहाँ पे कट लगा देंगे। बकरम पे हम ये गला कट करके दिखाते हैं आपको। सात इंच चौड़ा हमने बकरम लिया है और लंबाई इसकी हमने अपने हिसाब से ले ली है, बहुत बड़ी है ये। अब यहाँ से हम इंची टेप को रखना है और छः इंच का हमारा गला रहेगा तो हम साढ़े छः पर निशान लगाएंगे, आधे इंच शोल्डर के पास दब जाएगा। ढाई इंच फैलान लगा लेंगे और ये देखिए इस तरीके से हम शेप बनाएंगे गले का। आप अपने अकॉर्डिंग शेप बना के कटिंग कर लीजिए। हमने इस तरीके का शेप बनाया है इसमें।
ये देखिए कटिंग हो चुकी है। अब आधे आधे इंच का मार्जिन रख के इसकी कटिंग कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमने कटिंग कर ली है। अब हम बैक का गला कट कर रहे हैं। बैक का गला जो है वो पाँच इंच का है और फैलान इसमें भी हमें ढाई लगानी है। ये देखिए ढाई इंच हम फैलान लगाई, पाँच इंच इसकी लंबाई रख ली और यहाँ से भी हम नीचे से भी ढाई इंच पर फैलान लगा लेंगे। इन निशानों को मिलाकर इसमें गोलाई कर देंगे और इसकी हम कटिंग कर देंगे। ये देखिए हमने कटिंग कर ली है। अभी हमने ऊपर वाला मैन कपड़ा लिया है। इस कपड़े को भी हम इस तरीके से ही चार बार फोल्ड करेंगे जैसे अस्तर को फोल्ड किया था, और इसको रखकर हम चोली को निकाल लेंगे। अस्तर के जैसे सेम हमने इसकी भी कटिंग कर दी है। ये देखिए हमने अस्तर ले लिया है। यहाँ से ये ओपन साइड है और यहाँ से ये पैक साइड है। इस तरीके से हमने इसको फोल्ड किया है। अब यहाँ से हम घेर की कटिंग कर रहे हैं। लंबाई 28 थी, चोली 14 इंच की थी। 28 में से 14 माइनस करेंगे तो 14 इंच ही हमारा आएगा। 14 इंच का हम घेर निकालेंगे इसमें से। ये देखिए यहाँ से हम कॉर्नर से इंची टेप को रखेंगे, 14 इंच पर एक निशान लगाएंगे। कमर की जो हमारी फिटिंग थी 6 आई थी, तो यहाँ पे हम 6 इंच पर निशान लगाएंगे। ये देखिए यहाँ पे हमने 6 इंच पर निशान लगा लिया है। एक निशान और लगा लेंगे 6 इंच पर। अब यहाँ ये वाले निशान से हम 14 इंच पर निशान लगा लेंगे एक। ये दोनों निशान के बीच जो सेंटर पॉइंट लगाया है हमने, वहां से इंची टेप को रखना है हमें और 2.5 इंच पे निशान लगाना है। और इसमें हम यहाँ से दोनों निशानों के बीच इसमें गोलाई कर देंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से हमने इसमें गोलाई कर ली है। अब सभी जगह जहाँ बची हैं वहाँ पे भी हम 14 इंच पे निशान लगा लेंगे। देखिए यहाँ पे लगा लिया, एक यहाँ पे लगा लिया, एक यहाँ पे, ऐसे ही हम इस साइड लगा लेंगे। ये देखिए यहाँ पे भी हमने निशान लगा ली है। अब इसकी हम कटिंग कर देंगे। गोलाई से ही इसकी कटिंग करनी है हमें। ये देखिए गोलाई करके ही हमने इसकी कटिंग कर ली है। अब इसको यहाँ कमर के सेंटर वाले पॉइंट से पकड़ के फोल्ड किया है और इसकी हम कटिंग कर देंगे कमर के पास के कपड़े की भी। ये देखिए कटिंग हो चुकी है। अब इसको हम हटा देंगे और ये हमने ऊपर वाला कपड़ा ले लिया है। इसको भी हम इस तरीके से ही बिछा लेंगे अपनी साइड, इसको ओपन करके। ये देखिए हमने इस तरीके से बिछा लिया है। अब इस अस्तर को इसको ऊपर रख लेंगे। अस्तर को हमने इस तरीके से बिछाया है कि जो प्लेन कपड़ा था यहाँ का, जहाँ वर्क नहीं था, उसको हमने निकाल के अलग कर दिया है और नीचे साइड इसको बिछाया है। अब यहाँ से हम एक एक इंच मार्जिन रख के इसकी कटिंग करनी है, क्योंकि ये फोल्ड होगा। फोल्ड होने के बाद ये चौदह इंच बन के आ जाएगा, इसलिए हमने इसमें एक एक इंच मार्जिन रख रहे हैं फोल्ड करने के लिए। ये सभी जगह निशान लगा लिए हमने, इसकी हम कटिंग कर देंगे।
ये देखिए हमने अस्तर की कटिंग भी, अस्तर को रख के इसकी कटिंग कर ली है। ये जो हमारा कपड़ा बचा है इसमें से हम स्लीव्स कट करेंगे। सबसे पहले हम स्लीव्स के लिए अस्तर को कट कर लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से हम चार बार फोल्ड किया है इसको। यहाँ पे हम एक इंच मार्जिन रख लेंगे स्लीव्स में नीचे फोल्ड करने के लिए। ये देखिए हमने एक इंच का मार्जिन रख लिया है। ये मार्जिन छोड़ के हम सोलह इंच जो हमारी आस्तीन की लंबाई थी वो निशान लगाएंगे। साढ़े सोलह पे हमने निशान लगाया है क्योंकि आधे इंच हमारा ऊपर भी दब जाएगा और फिटिंग हमारी आठ इंच है, इसका आधा हमने चार पे निशान लगा लिया है और दो इंच का इसमें हम मार्जिन रख लेंगे। ये देखिए दो इंच का हमने इसमें मार्जिन ऐड कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए आप साढ़े सात हमारी सीने की फिटिंग आई थी, इसमें हम डेढ़ इंच का मार्जिन ऐड करेंगे, स्लीव्स में अंदर चला जाएगा जो डेढ़ इंच हम इसमें ऐड करेंगे तो हमारा नौ इंच आ जाएगा। नौ इंच पे हम ये निशान लगा देंगे। अब इसकी हम कटिंग करेंगे। ये देखिए जैसे हमने निशान लगाया उसी उसके अकॉर्डिंग हम इसकी कटिंग कर रहे हैं। यहाँ पे हमने कट लगा दिया है, यहाँ से हम मोड़ने में आसानी रहेगी। एक कट हम यहाँ बीच में लगा देंगे। अब दो कपड़े पकड़ना है हमें। ये देखिए सेंटर से लेके ये एक, ये दो, ये दो पकड़ ली है और दो नीचे छोड़ दिए हैं। दो कपड़े पकड़ के हम इसमें गोलाई कर देंगे। ये हमने कटिंग कर लिए है, गोलाई कर दी हमने इसमें। अब इसको रखकर हम ऊपर वाला कपड़ा भी निकाल लेंगे, ये वाला कपड़ा जैसे हमने इसको निकाला है सेम इसको भी निकाल लेंगे। देखिए इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे इसको, इसको रख लेंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। ये देखिए कटिंग हो गई है। अस्तर को रख के हमने ऊपर वाला कपड़ा भी निकाल लिया है। अब इसकी हम स्टिचिंग कर रहे हैं। सबसे पहले हमने चोली ले ली है, सिंगल कपड़ा करेंगे। ये देखिए सिंगल चोली ली है, इसके ऊपर अस्तर को हम अटैच करना है। यहाँ से यहाँ तक पूरे में हम कच्ची सिलाई लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से हम इसको पूरे अस्तर को अटैच कर लेंगे। ये देखिए अस्तर अटैच हो चुका है। ऐसे हमने ये वाला अटैच किया है, सेम हमें पीछे वाला भी करना है। ये देखिए दोनों अटैच कर लिए हैं। ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है इसको हम कट कर देंगे दोनों का ही। ये दोनों का अस्तर का एक्स्ट्रा कपड़ा कट हो चुका है। ये वाला जो गला है इसकी पट्टी कट करेंगे इस कपड़े में से। देखिए इस तरीके से हम इसकी पट्टी कट कर लेंगे। यहाँ से एक एक इंच का मार्जिन रख के कट कर लिया है और यहाँ से इसको फोल्ड कर लेंगे साइड से। ये देखिए हमने इसको फोल्ड कर लिया है। बैक के गले के ऊपर रखा है, इस पर एक डेढ़ सेंटीमीटर दूर से इसमें सिलाई लगा ली है। इसमें कट्स लगा लेंगे गोलाई वाले हिस्से में। इसके मार्जिन को यहाँ पे अटैच करके सिलाई लगा देंगे।
ये देखिए बैक का गला बन चुका है। फ्रंट वाला पार्ट लिया है अब हमने। यहाँ पे बीच में हमने सेंटर में नाखून लगा लिया है और निशान लगा लेंगे। ये देखिए सेंटर का निशान लगा लिया है हमने। इसमें हम बकरम का गला बनाएंगे, इसलिए हमने ये सेंटर का निशान लगा लिया है। इसके बाद हमने ये गले को कपड़े के ऊपर रखा है। अब इसको हम गले को अटैच कर रहे हैं इसमें। देखिए इस तरीके से हम कच्ची सिलाई से इसको अटैच कर लिया है। अब यहाँ से आधे इंच दूर से इसको हमने कट कर लिया है और गोलाई वाले हिस्से में हम ये कट्स लगा लेंगे। ये देखिए कट्स लग चुकी हैं। इसके मार्जिन को इससे चिपका कर इसमें हम सिलाई लगा देंगे। ये देखिए सिलाई लग चुकी है। गला हमने बकरम पे बना लिया है। अब ये हम इसमें चोली में बनाएंगे। यहाँ से दोनों कट्स के पास से हमने इसको रख लिया है और यहाँ पे हमने सेंटर में ला लिया है। अब इस तरीके से सिलाई लगानी है कि बकरम पे सिलाई नहीं आनी चाहिए और ज़्यादा दूर भी सिलाई नहीं जानी चाहिए, बिल्कुल बकरम के बगल में सिलाई आनी चाहिए। ये देखिए इस तरीके से हमने सिलाई लगा ली है और जैसे हमने ये कट किया था वैसे ही हम ये वाला भी कट कर लेंगे। और हमने ये कट्स लगा लिए हैं। इस कट्स में सिलाई नहीं कटनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखना है। इस तरीके से हम ये शेप को बाहर निकाल लेंगे। देखिए शेप बन के अच्छे से आ गया है। अब इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे, फिनिशिंग की सिलाई। देखिए इसमें हम ये पॉइंट की सिलाई लगा रहे हैं, फिनिशिंग से गला दिखने लगे इसलिए लगा रहे हैं ये। अब इसमें गले को चिपकाने के लिए मार्जिन को गले के आधे इंच दूर से सिलाई लगा ली हमने। देखिए फ्रंट का गला भी बनके तैयार हो गया। ये बैक वाले पार्ट को सीधा रखा है, फ्रंट वाले पार्ट को उल्टा रख लिया है हमने और यहाँ से हम शोल्डर अटैच कर लेंगे। देखिए इस तरीके से हमने ये वाली पट्टी को यहाँ पे फोल्ड कर देंगे और यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए इस तरीके से फोल्ड करके सिलाई, पक्की सिलाई लगा ली हमने इसमें। एक सिलाई और लगा दी, सेम इस वाले शोल्डर में भी कर लेंगे हम। ये देखिए दो सिलाई लगा के दोनों का अटैच कर लिया है। इस तरीके से इसको बाहर निकालेंगे। अब ये जो पट्टी है इसमें हम यहाँ पे कच्ची सिलाई लगा देंगे। ये देखिए कच्ची सिलाई लगा ली हमने और यहाँ पे हम साइड साइड में तुरपाई कर देंगे और कच्ची सिलाई को हटा देंगे। अब यहाँ पे हम स्लीव्स को अटैच करेंगे। ये हमने स्लीव्स ले ली है। स्लीव्स को पहले हम अस्तर में अटैच कर लेते हैं। ये देखिए दोनों की गोलाई जो है ऐसे आने चाहिए, इधर इधर सामने बगल बगल में। और यहाँ पे हम इसको फोल्ड कर देंगे। जो मार्जिन लिया था हमने उतना ही फोल्ड करना है, एक इंच। इस तरीके से डबल फोल्ड करेंगे हम इसको। ये देखिए इस तरीके से हम फोल्ड कर रहे हैं इसको और इसमें हमने ये ऊपर साइड अस्तर को अटैच कर लिया है। अस्तर अटैच हो गया है और इसमें मार्जिन को भी कट कर दिया। अब हम यहाँ पे लेस लगा रहे हैं स्लीव्स के कॉर्नर पे। लेस आप अपने अकॉर्डिंग लगा लीजिए, आपको पतली चौड़ी जैसी भी लगानी हो।
अब यहाँ पे हम स्लीव्स को अटैच करेंगे। ये गोलाई वाला हिस्सा है हमारा आगे आना चाहिए और ये वाला हिस्सा पीछे आना चाहिए। यहाँ से हम शोल्डर को मिलाएंगे और यहाँ से इस तरीके से नाप के स्लीव्स को अटैच कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमने इसमें स्लीव्स को अटैच कर लिया है। एक सिलाई और लगा देंगे। ये देखिए दोनों स्लीव्स हमने अटैच कर ली हैं। इसके बाद हमने ये घेर ले लिया है। घेर को हम इस तरीके से इसके ऊपर रखेंगे और सेंटर में जो कुटका लगाया था फिर हम कुटके से इन दोनों ही कपड़ों को मिला लिया है हमने और यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगानी है दोनों ही साइड। ये हमने सिंगल कर लिया है इसको और सिलाई लगा रहे हैं हम, अस्तर को अटैच कर रहे हैं ऊपर वाले कपड़े से। ये देखिए हमने सिलाई लगा ली है और यहाँ से हम इसको फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए हमने फोल्ड कर लिया है। अब ये वाला जो सेंटर पॉइंट है इसके ऊपर हमें चोली को रखना है। चोली का जो बीच का कमर का सेंटर पॉइंट है उसको मिलाना है हमें और यहाँ से इस तरीके से फिंगर्स को आगे बढ़ाते हुए नाप लेना है हमें। ये देखिए यहाँ पे मिला मिल गए हैं दोनों और यहीं से हमें इसको सिलाई लगा देना है दूसरे कॉर्नर तक। ये देखिए यहाँ तक हमने सिलाई लगा ली है। इस पे एक सिलाई और लगा देंगे। ऐसे ही हम दूसरी साइड की भी चोली अटैच कर लेंगे इस तरीके से जैसे हमने ये की है। ये देखिए हमारी दोनों ही चोली अटैच हो गई हैं। ये वाली भी हमने अटैच कर ली है। अब इसको हम इस तरीके से इसके ऊपर पलट देंगे और इसको यहाँ से मिला लेंगे कमर के पास से। ये देखिए दोनों ही कमर के पास के ये जो कट्स हैं ये मिल गए हैं और ये शोल्डर के पास के भी कट मिल गए हैं। यहाँ से यहाँ तक इसकी हम फिटिंग कर रहे हैं। ये देखिए निशान के ऊपर से ही हमें सिलाई लगानी है। ये कट और ये कट दोनों मिल जाने चाहिए आपस में। स्लीव्स की फिटिंग हमारी आठ थी, इसका आधा हमने चार लगा लिया है। यहाँ पे हम पक्की सिलाई कर देंगे। ये देखिए फिटिंग हो चुकी है। अब नीचे साइड की घेर की फिटिंग करेंगे। अस्तर को हटा देंगे और नीचे वाले अस्तर को भी हटा देंगे। ये जो ऊपर वाला कपड़ा है सिर्फ वो दोनों पकड़ के हम इस पर सिलाई लगा रहे हैं। ये देखिए इस तरीके से हम इसको कॉर्नर से सिलाई लगा लेंगे। पक्का कर लिया है हमने कोने पे। अब यहाँ से लेना है, कमर के पास से ही लगाएंगे। अब अब ये दोनों कपड़े जो हैं इसको इस तरीके से मिला लेना, चारों को मिला लेना है सबसे पहले तो, और अंदर वाले कपड़े को तिरछा करके रखेंगे। ये देखिए तिरछा करके हम इसको तिरछा करके यहाँ से छोड़ देंगे, नीचे तक नहीं सिलेंगे। ये देखिए पक्का करके इसको हमने सिल दिया है और यहाँ पे कमर के पास गोलाई में कट लगा दिए हैं। ऐसी फिटिंग हमने यहाँ पर लगाई थी, सेम फिटिंग हम यहाँ पर भी लगा लेंगे। ये देखिए हमारी यहाँ की और यहाँ की दोनों साइड की फिटिंग लग चुकी है। अब नीचे के घेर को मोड़ लेंगे हम, इस तरीके से दो बार मोड़ना है और पूरे में हम लेस लगा लेंगे। ये देखिए आराम आराम से मोड़ लें थोड़ा थोड़ा करके, क्योंकि ये गोलाई वाला हिस्सा है। ये देखिए थोड़ा थोड़ा करके ही मोड़ते हैं इसको।
इसके ऊपर लेस लगा देंगे, पूरा घेर में लेस लगा लेंगे। इस Video से आपने क्या क्या नई चीज़ें सीखी हैं फटाफट से कमेंट करके बता दीजिए। एंड अभी तक भी Video को लाइक नहीं किया है तो फटाफट से Video को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बगल में बने नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना ताकि आप न्यू लेटेस्ट Video सबसे पहले देख सको। Thank you for watching.